हाँ जी, गुड इवनिंग। बहुत सारे बच्चों का फ़ोन है और बड़े आश्चर्य की बात है, वो रियल ऑप्शन के तीन क्वेश्चन है टोटल मिला के, वो क्वेश्चन छोड़ के जा रहा है, रियल ऑप्शन छोड़ के जा रहा है। भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब, एफआर के पेपर से हमको ये समझ में आ गया कि यार स्टडी मैट हमारे लिए इम्पोर्टेंट है और तीन नए क्वेश्चन डले हुए हैं और उसका वीडियो मैंने बहुत पहले डाल चुका था, साढ़े चार घंटे का, पाँच घंटे का, और कॉन्सेप्ट समझाया हूँ, और उसके बावजूद भी आप रियल ऑप्शंस के क्वेश्चन छोड़ के जाओगे तो बड़ी दिक्कत की बात है। खैर मुझे कुछ करना पड़ेगा, कोशिश करता हूँ, अ, पंद्रह मिनट में वो पाँच घंटे का वीडियो ख़त्म कर रहा हूँ। पंद्रह मिनट में तीन क्वेश्चन उठा रहा हूँ, भूल जाओ रियल ऑप्शन क्या होता है, बस वो तीन क्वेश्चन है। अगर आ गया तो आठ नंबर है, और अगर कोई दूसरा क्वेश्चन आ गया रियल ऑप्शन का जो हमारे, फिर तो दिक्कत है। पर अभी इतना समझ लो वो तीन क्वेश्चन हमको देखकर जाना ही है, चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए। चलो लास्ट में चलो देखते हैं भाई, खत्म करते हैं रियल ऑप्शन क्या है, कहानी क्या है। कुछ नहीं। क्या आपको बाइनोमियल आता है? हाँ। क्या आपको बीएसएम आता है? हाँ। तो फिर किस डर किस बात का यार, भूल जाओ कि रियल ऑप्शन कुछ होता होगा। क्वेश्चन से स्टार्ट कर रहा हूं, ये तीन क्वेश्चन आपको करना है किसी भी हालत में, रट्टा मार के जाओ, नहीं आ रहा समझ में कोई दिक्कत नहीं, प्रोसेस देख लो, दैट्स इट। और सर हमको अच्छे से समझना तो बेटे पाँच घंटे का वीडियो यूट्यूब में डाला हुआ है यार, यूट्यूब में डाला हुआ है। क्वेश्चन नंबर वन, बुक में इलस्ट्रेशन नंबर फाइव है, वो छोड़ो, बुक में क्या है, इसी ये इस शीट ही देख लेना। लिखा है IPL already in production of fertiliser is considering proposal building a new plant. भाई साहब ऐसा है कि न्यू प्लांट बनाना चाहते हैं और न्यू प्लांट पेस्टिसाइड प्रोड्यूस करने के लिए, और अगर आप प्लांट का प्रेजेंट वैल्यू ऑफ प्रपोजल है हंड्रेड करोड़, ठीक है sir. Present value of proposal का मतलब क्या है? मतलब यार अगर हम प्लांट ओपन करते तो हमको सौ करोड़ आएगा। इसको आप स्टॉक का प्राइस समझना, स्टॉक का प्राइस, स्टॉक का, स्टॉक का वैल्यू क्या होता है सर? फ्यूचर में जो कैश फ्लो मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू सौ करोड़, ठीक है। अभी मैं कॉन्सेप्ट पे नहीं जा रहा हूँ। भैया प्लांट लगाते तो सौ करोड़ मिलेगा, ठीक है। इसको मैंने स्टॉक का वैल्यू बोला, स्टॉक का वैल्यू। अगर आप अबंडनमेंट नहीं करते, बंद नहीं करते हो तो, और आपको ऐसा लग रहा है यार फ्यूचर में कुछ भी हो सकता है, अगर फ्यूचर में फेवरेबल कंडीशन हुई तो थर्टी परसेंट एक्स्ट्रा मिल सकता है। थर्टी परसेंट से ये सौ करोड़ से one thirty, one three zero crore भी मिल सकता है। या फिर मार्केट स्लगिश में रहा तो फोर्टी परसेंट कम मिल सकता है, मतलब फोर्टी परसेंट मतलब साठ करोड़ भी मिल सकता है। फोर्टी परसेंट का मतलब साठ करोड़।
अब आपको क्या अनुमान है सर, 100 करोड़ आएगा, 130 भी आ सकता है, 60 भी आ सकता है, अगर आप बंद नहीं करते तो। सवाल ये है, अगर हम सोच रहे हैं क्यों ना प्लांट को बेच दिया जाए, डिसकंटिन्यू कर दिया जाए, और डिसकंटिन्यू करोगे तो 80 करोड़ रुपए मिलेगा। अब क्वेश्चन ये है, आपको क्या लग रहा है सर 130 करोड़ भी आ सकता है, बंद करोगे क्या? नहीं सर, 60 करोड़ आएगा तो बंद कर दो ना भाई। बंद करोगे तो इस, इस ऑप्शन है ना आपके पास, अबंडनमेंट ऑप्शन, इसकी वजह से आपको 20 करोड़ का फायदा हो जाएगा। दैट्स इट, खत्म कहानी। बस क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि अबंडनमेंट वैल्यू बताइए, abandonment value, value of abandonment option. आपके पास ऑप्शन है ना, आप चाहो तो बेच सकते हो, इसको वैसे पुट ऑप्शन बोलता हूँ। बेचोगे तो आपको 20 करोड़ मिलेगा मिलेगा, और सर 130 करोड़ आएगा तो हम बेचेंगे नहीं, जीरो। बस बाइनोमियल का क्वेश्चन है। और सर रिस्क फ्री रेट कितना दिया हुआ, 8%। फटाफट से देखते करना क्या है, करना कुछ नहीं है, बाइनोमियल ट्री बनाना है। Present value of cash flow, इसको मैंने स्टॉक का वैल्यू बोला, बोलो आज कितना है, 100 करोड़। कितना हो सकता है सर, 130 करोड़ भी हो सकता है, मतलब सर 30% ज़्यादा भी हो सकता है। 30% कैसे आया मालूम है ना? हाँ सर, या 40% कम भी आ सकता है। हमारे पास एक ऑप्शन है इसको 80 करोड़ बेचने का, तो यहाँ ऑप्शन हम एक्सरसाइज करेंगे ही नहीं, यहाँ का पे ऑफ क्या हो गया है, जीरो, और अगर 60 हुआ तो सर हम ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे। तो सर हमें निकालना क्या, हमें वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालना है। जीरो भी मिल सकता है, 20 करोड़ भी मिल सकता है, बस हमको प्रोबेबिलिटी निकालना है। और प्रोबेबिलिटी का formula sir R minus D U minus D, इससे भी निकाल सकते हो, binomial risk neutral probability. But अगर आप आईसीएआई के सॉल्यूशन पे चलो तो उन्होंने कहा देखो 30% मिल सकता है into P probability, 40% minus में जा सकता है, देखो माइनस फोर्टी परसेंट मैंने यहाँ पर, और 1 माइनस प्रोबेबिलिटी, और इसको अगर एक्सपेक्टेड आपको रिस्क फ्री मिलना चाहिए। बस उन्होंने प्रोबेबिलिटी का इसी फॉर्मूला, यही फॉर्मूला है, यहीं से डिराइव हुआ है, पर देख लो मैंने ठीक से करा, मैं आईसीएआई के हिसाब से रटवा रहा हूं आपको, सीधी सीधी बात है। ओके सर, हमने सबसे पहले क्या किया क्वेश्चन में 100 करोड़ लिखा, एक सौ, सर तीस मतलब तीस परसेंट की प्रोबेबिलिटी पी, और सर माइनस फोर्टी की one minus P is equal to risk free, इससे प्रोबेबिलिटी निकल जाएगा और प्रोबेबिलिटी आएगा 0.686। सर ये मैथ्स हमको समझ में नहीं आता, तो आर माइनस डी और you minus D कर देना, ठीक। अब प्रोबेबिलिटी निकल गई, यहाँ जीरो है, यहाँ 20 करोड़ है, क्या आपसे वैल्यू ऑफ ऑप्शन नहीं निकल सकता? Sir zero into point six eight, twenty into point three one four, ये आ गया वैल्यू ऑफ ऑप्शन, और डिवाइडेड बाय 1.08 हो जाएगा। प्लीज 8 नंबर मायने रखता है सर। वैसे रियल ऑप्शन क्या होता है भाई साहब? भाई साहब आज जोड़ता हूँ, मत पूछो अभी, और कोई डाउट मत पूछना, आप डाउट पूछने के लायक नहीं हो। आगे चले, यस सर, क्वेश्चन नंबर 2, 3 क्वेश्चन है, 1 हो गया, टाइम कितना हुआ, 15 मिनट में खत्म करना है।
ओके, ये टाइमिंग ऑप्शन का क्वेश्चन है। आ, जिन्होंने ये कर रखा है ना अच्छे से क्लास, वो ना ही देखे तो वो कहोगे क्या हवा में पढ़ा रहे हैं सर। तो सर एम आई एस लिमिटेड है, ठीक है। और यार इंस्टॉलेशन का सोच रहा है कि यार हम क्यों ना इलेक्ट्रिसिटी प्लांट ओपन करें। क्यों भाई, क्यों ओपन करना चाहते हैं? क्योंकि हमको इलेक्ट्रिसिटी लगती है, तो गवर्नमेंट से खरीदो ना यार। आप 2.50 करोड़ लगा रहे हो, 250 लाख रुपया लगा रहे हो, इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा कितना लगता है? बोले इलेक्ट्रिसिटी अगर हम प्लांट ओपन कर लेते 250 लाख का, तो हर साल हमारी सेविंग होगी 21 लाख रुपए हमेशा के लिए। तो बताइए हमें प्लांट लगाना चाहिए कि नहीं लगाना? 21 लाख रुपए की सेविंग होगी हमेशा के लिए। और डिस्काउंटिंग रेट है, ये देखो डब्ल्यू ए सी सी दिया हुआ है 10%, तो 10% डिवाइडेड बाय करेंगे, परपेचुअल है, तो सर 210 लाख रुपए, और पैसा कितना लग रहा है 250 लाख, तो सर नेगेटिव एनपीवी है, नहीं लगाना चाहिए, दैट्स इट। फिर क्वेश्चन आगे बढ़ता है, क्वेश्चन अभी खत्म नहीं हुआ, क्वेश्चन आगे बढ़ता है। क्वेश्चन आगे ये बोलता है हावेवर गवर्नमेंट वही इलेक्शन चल रहा है, चेंज हो गई, तो बोले इसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस में अंतर आएगा। ऐसा भी हो सकता है कि इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस 12 लाख हुई हो, ऐसा भी हो सकता है कि इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस 35 लाख हो, मतलब हमारा सेविंग 12 लाख भी हो सकता है, 35 लाख भी हो सकता है। उस कंडीशन में बताओ कि क्या हमें एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं करना। अब यहां से बाइनोमियल स्टार्ट हो रहा है। सर ये गलत है ऐसा मत बोलना, जैसा है रट्टा मारो, इस पे हम रिसर्च कर चुके हैं ढंग से। कितना लगा रहे हो सर? 250 लाख, 2 करोड़ 50 लाख। अगर 35 लाख रुपए हर साल इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस हुआ, इलेक्ट्रिसिटी का रेट बढ़ गया 35 लाख, तो उसको परपेचुअल किया हम लोगों ने, किधर गया भाई, तो सर 350 लाख, मतलब, मतलब सर 350 लाख का सेविंग्स भी हो सकता है। या फिर अगर 12 लाख हुआ इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस तो 120 लाख का सेविंग्स भी हो सकता है। 350 और 120 आ गया। अगर मैं कहूं कि यहाँ का एनपीवी कितना आ गया, लगा कितना रहा 250, तो सर एनपीवी आ गया 100 लाख और यहाँ आ गया एनपीवी नेगेटिव माइनस 130 लाख। ठीक है सर, अब हमको क्या निकालना है सर? हमको निकालना है प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी के लिए आप परसेंटेज निकालो या ऐसा निकालो R minus D U minus D, या ऐसे समझ में नहीं आता तो परसेंटेज निकालो यार। 250 से 350 मतलब बढ़ रहा है तो कितना परसेंट बढ़ रहा है? 40%। और 250 से 120 कम हो रहा है तो कितना हो रहा है? माइनस फिफ्टी टू परसेंट। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? नहीं।
अब इससे पी निकालो, forty P minus fifty, one minus P, और रिस्क फ्री रेट दिया है, और रिस्क फ्री रेट दिया है आठ परसेंट, तो आठ परसेंट से हमने यहाँ लिख दिया। इससे हमारा प्रोबेबिलिटी निकल आया point six five two, point three four eight. और बस अब क्या करना है, सौ आ सकता है, इसकी probability point six five two minus one thirty आ सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी ये, और डिवाइडेड बाय, ध्यान रखना यहाँ रिस्क फ्री, ये ऑप्शन का वैल्यू निकाल रहे हो तो यहाँ रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग करो। सर जब एनपीवी निकाले तो मैंने रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग नहीं किया, यहाँ एनपीवी निकाला रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग नहीं किया, लेकिन जब वैल्यू निकाल रहा हूँ तो मुझे रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग करना, और आंसर आ गया है ये। इस क्वेश्चन पे बहुत बातें हो चुकी, ये गलत है एक्स्ट्रा, अभी हमको आईसीएआई की गलती नहीं निकालना है। इंस्टीट्यूट ने जो लिखा वो गीता है, दैट्स इट। कैसा खत्म क्वेश्चन। भाई देखकर चले जाओ, देखकर जाने में क्या दिक्कत है, रट्टा मार के चले जाओ, पर चले जाओ। दो क्वेश्चन हो गए। तीसरा क्वेश्चन, टाइम क्या हुआ, मैं आपके पंद्रह मिनट लूंगा, मैंने पहले ही कहा था। तीसरा क्वेश्चन, ये क्वेश्चन तभी ब-, करना जब आपने बीएसएम किया है, अगर बीएसएम नहीं किया तो ये क्वेश्चन स्किप कर दीजिए, सीधी सी बात मैं आपसे बोल रहा हूँ। ठीक है सर, पढ़े सर। यस। लिखा एबीसी एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है और वो पेटेंट की वैल्यू निकालना चाहते हैं। ठीक है, बीइंग एन अप्रोच आपके पास आया और राइट ऑफ पेटेंट ड्रग, और जो पेटेंट है उसकी लाइफ है पंद्रह साल। ठीक है सर, इसके बाद ये ड्रग्स प्रोड्यूस करेंगे। It is estimated that company shall require, कितना इन्वेस्टमेंट हो रहा है, इन्वेस्टमेंट हो रहा है twelve point five zero millions, इसको बोला जाता है एक्सरसाइज प्राइस। सर क्यों बोला जाता है, प्लीज मत पूछो, अभी तो रट्टा मार रहा है। ओके, एज पर सर्वे कितना साल है, पंद्रह साल, और present value of cash flow दिया हुआ है, और मैंने आपको पहले भी बोला इसको बोला जाता है stock price S zero. Sir S zero पता हो गया, ई पता हो गया, ठीक है, बीएसएम कर रहा है मान के चलो। और सर ये वेरिएंस परसेंटेज में दिया है तो इस वेरिएंस को मैंने लिखा पॉइंट टू सिक्स एट, इससे स्टैंडर्ड डेविएशन निकल जाएगा। ठीक है, तो स्टैंडर्ड डेविएशन भी पता लग गया। और सर ये यील्ड दे रखा आर, तो आर भी पता लग गया। तो हमें बीएसएम के लिए हमें चाहिए S zero, E, standard deviation, R, सब तो पता लग गया। और एल एन का वैल्यू भी दिया है, और ई ये माइनस, एक्चुअली माइनस लगाना भूल गए इंस्टीट्यूट, ये माइनस इसका वैल्यू दे रखा है और इसका भी वैल्यू दे रखा है, और हमें वैल्यू ऑफ पेटेंट निकालना है। ठीक है, रटवा रहा हूँ, जरूरी है, पर देख कर चले जाओ। अब सर हम बीएसएम पे आते हैं, सीधा सीधा वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन निकालना है। एज इट इज क्वेश्चन आएगा तो वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन निकालो, खत्म बात। हमें ई मालूम है क्या? यस सर, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, इसको मैंने ई बोला इन्वेस्टमेंट वैल्यू, इसको क्या बोला मैंने एस जीरो, एस जीरो भी पता हो गया, टाइम पंद्रह साल है, वेरिएंस दिया है उसका मैंने स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकाल लिया और आर भी मालूम है। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। बस एक बात मैं आपको बता रहा हूँ, डिविडेंड यील्ड, बीएसएम में डिविडेंड यील्ड दिया होता था तो हम उसको स्टॉक की प्राइस में से, उसका प्रेजेंट वैल्यू स्टॉक की प्राइस में से माइनस कर देते थे, एडजस्टेड स्टॉक प्राइस लेते थे। तो सर डिविडेंड तो दिया नहीं है, दिया है बेटे, और डिविडेंड कैसे निकाला जाता है, one divided by one divided by कितना साल है, पंद्रह साल, तो इसको बोलते हैं dividend yield, one divided by पंद्रह, तो ये आ गया sir point zero six six seven. Sir ये क्या लॉजिक है, मत पूछो, बता चुका हूँ, अभी यहाँ बताना मुश्किल है। अ, ऐसे बोलूँ, अगर पेटेंट को एमोर्टाइज करोगे पंद्रह साल में तो हर साल डिविडेंड कितना आएगा। खैर इतना सब कुछ समझाने का सेंस नहीं है अभी, अभी टाइम कम है, तो ये डिविडेंड यील्ड है, बस ये एक चीज़ नहीं आ गई है, बस ये चीज़ समझाना, बाकी पूरा बीएसएम है। चलो स्टार्ट करें, बीएसएम का फॉर्मूला लगा, यस। पहले क्या निकालेंगे, डी वन, या एस जीरो ई मालूम है, ठीक है। सर आप तो बोल रहे थे एस जीरो में से डिविडेंड यील्ड माइनस करेंगे, करते, पर और एक तरीका है कि आर में से डिविडेंड यील्ड माइनस कर दो, वाई का मतलब डिविडेंड यील्ड, तो आर हमको मालूम है, आर हमको मालूम है, आर कितना है पॉइंट जीरो सेवन एट, तो पॉइंट जीरो सेवन एट उसमें से डिविडेंड यील्ड माइनस कर दिया, ये वेरिएंस डिवाइडेड बाय टू, और पीरियड कितना है पंद्रह साल, और स्टैंडर्ड डेविएशन रूट पंद्रह साल। ये फॉर्मूला आता होगा तो ही करना, नहीं तो फिर तुम छोड़ो इस क्वेश्चन को। तो सर सॉल्व करने से एल एन आया one point three three six, ये आ गया, ये आ गया, एल एन one point three three six का वैल्यू शायद दिया हुआ है पॉइंट टू एट नाइन सेवन, और ये करके फाइनल आ गया डी वन आ गया, और डी टू आसान है, D two D one minus ये है। और हमको एरिया कौन सा देखना है सर, एरिया हमको क्यूमुलेटिव एरिया देखना है, ये वाला एरिया क्यूमुलेटिव एरिया, और सर माइनस में दिया है तो फिर इसमें टेल ही एरिया देखना है, ठीक है। मतलब इसमें वन से माइनस करना पड़ेगा और इसमें वन से माइनस करने की जरूरत नहीं है। डी वन डी टू निकाल लोगे यार, ठीक है। अब हमारा कॉल ऑप्शन का फॉर्मूला लगा रहा हूं मैं, दिस इज कॉल ऑप्शन का फॉर्मूला। देखो सर इसमें से हमको एस जीरो में से आपने कहा कि प्रेजेंट वैल्यू अब डिविडेंड माइनस करना पड़ेगा ना, हाँ। अब देखो ध्यान से, वैसे तो फॉर्मूला क्या होता था हमारा, S zero N D one minus present value of exercise N D two, ये तो होता था। अब एस जीरो तो लिखा, पर इसमें से डिविडेंड यील्ड को एडजस्ट करना पड़ेगा, तो मैंने क्या किया, इसी का प्रेजेंट वैल्यू निकालो, डिविडेंड यील्ड एडजस्ट होता है। डिविडेंड यील्ड कितना है पॉइंट जीरो सिक्स, और कितने साल का है, पंद्रह साल का, तो मैं इसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल दूं। दो तरीके हैं, या तो इसी में से डिविडेंड का अमाउंट माइनस कर दीजिए, या फिर इसी, इसका इस रेट से डिविडेंड यील्ड से प्रेजेंट वैल्यू निकाल लीजिए। मैं वही करने जा रहा हूं, ठीक है।
सर अगर हमको कॉन्सेप्ट समझना है, यूट्यूब में लेक्चर है भैया, देख लेना, लॉजिक मैंने आपको बता दिया, अभी मैं रटवा रहा हूँ। तो सर ये एस जीरो और इसको डिविडेंड यील्ड वाले रेट से डिस्काउंटिंग करेंगे एस जीरो को। डिस्काउंटिंग करने की वजह मैं आपको बता रहा हूँ, ये नहीं है कि एस जीरो को सर क्यों डिस्काउंटिंग करेंगे, बेकार का क्वेश्चन मत पूछना, इसमें से मैं डिविडेंड माइनस कर रहा हूँ और डी वन हमारा निकला हुआ है। Present value of exercise price, present exercise price है 12.5 और इसका प्रेजेंट वैल्यू, और यहाँ आ जाएगा एन डी टू। जब इसको मल्टीप्लाई किया तो ये आया और इसका वैल्यू दिया हुआ है, जब इसको मल्टीप्लाई किया तो ये आया और इसका भी वैल्यू दिया हुआ है, और डी वन डी टू से मल्टीप्लाई किया तो आंसर आ गया 4.6187। That's it. करके चले जाना, रट के चले जाना, पर चले जाना। मैंने कोशिश किया 15 मिनट में रियल ऑप्शन समझाने का, बताना मत किसी को यार 15 मिनट में कोई रियल ऑप्शन समझा सकता है। Thank you so much, bye bye. तैयारी करो, छोड़ के मत जाना प्लीज़।